हेलो एब्रीवन आज हम आपको थारेट के बारे हैं बताएंगे कि थारेट आपको कैसे कंट्रोल हो सकता है ठीक है लास्ट नम यह भी बताएंगे क्या खाने से आपको थारेट बढ़ता है और कैसे आप अपने थारेट को कंट्रोल कर सकते हैं आज पहले हम आपको योगा से और आपको चार आसन करके दिखाएंगे इससे कि आपका थार्ट करते हैं पहला संगर करके दिखाते हैं आपको पहला संगर करें और लेक को बैंड करना है उपपर के साथ से कि अराम से अराम को अराम से लेट जाना पीछे और अपने हैट पे खेसर रखना है एक उतने हो जाए अर अपनी दोन हातों से अपने अंगोट्य को पकड़ लेना और फिर वह बैंड करने तो प्रोट गण अगर आपको पैर छोड़ देने बढ़ा है अगर आपको हुआ है मैं तस से record होड़ाने अगर के कपी secondo ज्याजा है को अगर को confiscate अंगिन आपको अगो घरße तो आप ज्याजा भी कर सकते हो अगर थोड़ा आप्को सफ किtake न एक है कि ऐस donor नेक्स पार्ट भी कर सकते हैं उसमें आपके पैर स्टेट रहते हैं इसमें आपके पैर स्टेट रहेंगे दोन हाथ आपके बॉड़ी के नीचे नेक्स पुषकर लेना है जैसे आपने पहले वाले आसन में किया तो हमने इसमें भी आपके अलबो नीचे टॉस रहेंगी फ्लोर के और 20-15 सगेंड के खोड़ करना है इसमें आपको भी 15-20 सगेंड पर खोड़ करना है और इन दोनों आसन के आपको दोगुसाइट लगाने ठीक है आप तीसरा करते है इसमें आपके इतना ही बेट होगा आपके सोल्डर पर होगा प्यान रखना आप बेट रखोगे तो सोल्डर पर रखोगे दोनों प्यारों को पर उठा लेना है पुष करना है इसको फिस ओल्ड करना है इसमें भी रिल्यक्स करना है इसमें भी आप 30 से 40 से कंड कर सकते हो इसके भी आपके दोवासन करने है लास करेंगे अलासन करेंगे जोटासन इसमें हता आप डोनों करीके सफ रख सकते हो फकड़ भी सकते हो अंद चेड़ बीड़ कर रह सकते हो इसमें सब्सक्राइब आपको दो भी सैट करने हैं जो आप मैंने आपको चार असन बताएते इन चारो असन के आप दो-दो सैट करना जितने आपको कैपिशिटी हो आप उनी की उसी के अमसार से रुपना अगर आपको थेरट कंट्रोल करना है तो आपको healthy food कंट्रोल करने पड़ेंगे जितनी भी oily चीज़ होती है उसे आपको इग्णॉर करना पड़ेगा ज्यादा स्यादे इग्णॉर कीजिए जितना आप अपने मोटापे को कंट्रोल करके रखोगे उतना ही benefit होगा ज्यादा healthy ह होने से आपको नुकसान होगा ठीक है अगर मेरी वीडियो आपको पसंद रही हो प्लिस लाइक और श्राइर करना जितना हो सकता है कमेंट करना प्लिस सब्सक्राइब जिरू बनना ओके बाई